hello friends, नमस्ते। और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी nariyal ki barfi की रेसिपी। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार हुई थी। त्योहारों का सीज़न स्टार्ट है, जन्माष्टमी आने वाली है, तो क्यों ना कान्हा जी को भोग लगाने के लिए आप ताज़े nariyal ki barfi बना के भोग लगाएं। बहुत ही अच्छी बनी थी और सबको बहुत पसंद आने वाली है ये barfi. तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है nariyal, और ये पानी वाला nariyal है और ये दो nariyal थे फ्रेंड्स। इसको मैंने फोड़ के इसका पानी अलग कर दिया है और छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। कट करने के बाद मैंने इसके सारे जो ब्राउन पोर्शन है उसे हटा दिया था और इसे अब एक मिक्सी का जार में ऐड कर देंगे और इसका एक पेस्ट जैसा तैयार कर लेंगे। थर्टी सेकेंड आप मिक्सी ऑन करेंगे फ्रेंड्स, ये बिल्कुल अच्छी तरह से बहुत अच्छा सा इसका डेसिकेटेड coconut की तरह इसका पेस्ट जैसा तैयार होगा। देखिए बहुत इजी है और ब्राउन पोर्शन ज़रूर हटाइएगा फ्रेंड्स, इससे बहुत अच्छी नरम बनेगी barfi. अब रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई गरम किया, उसमें ऐड किया दो बड़ा चम्मच घी का। घी ऐड करने से इस barfi में बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आएगा, तो इसे ज़रूर ऐड करें और इसमें ऐड कर दें nariyal को। तो फ्रेंड्स क्वांटिटी में मैंने यहाँ पे लिया है, अगर आपके पास नॉर्मल कटोरा है तो आप उस पर दो बाउल आप उसमें ऐड करें nariyal और इसे अच्छी तरह से भून लें। तो आप देख सकते हैं nariyal को बिल्कुल लो फ्लेम पे मैं इसे भून रही हूँ इस तरह से। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और टेक्सचर भी बहुत अच्छा आएगा barfi का फ्रेंड्स इस तरह से करने से। तो आप ज़रूर इसे इस तरह से करें। nariyal को भूनने के बाद तीन चार मिनट के बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरा दूध। तो इसी कटोरा से, जिस कटोरा से मैंने nariyal का बूरा नापा था उसी सेम कटोरा से मैं यहाँ पे दूध ऐड कर रही हूँ। साथ में दूध की मलाई भी है जो घर पे रहती है फ्रेंड्स, बस उसी को मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब अब हमें इसे पकाना है फ्रेंड्स, और इस टाइम आप गैस का फ्लेम हाई भी कर सकते हैं और इसे पकाना है। और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि nariyal और दूध बिल्कुल एक दूसरे में एब्जॉर्ब ना हो जाए अच्छी तरह से। तो आप बीच बीच में इसे चलाते भी रहें और इसे पकाते रहें। आप देखेंगे बहुत ही अच्छा इसका इसे फ्लेवर आएगा और टेक्सचर भी आएगा फ्रेंड्स, और बहुत ही स्वादिष्ट barfi बनके तैयार होगी। तो दो तीन मिनट पकने के बाद आप देखेंगे कि ये दूध और nariyal बिल्कुल एक दूसरे में मिल जाएंगे। तब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कटोरा चीनी। इससे प्रॉपर मिठास इसमें आ जाती है फ्रेंड्स और बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा। तो आप ध्यान रखें वन फोर्थ कटोरा इसमें चीनी ऐड करें और इसे वापस से हमें पकाना है। तो एक दो मिनट के बाद आप देखेंगे चीनी अपना पानी छोड़ना स्टार्ट कर देगी और एक ट्रांसपेरेंट सा वाटरी लिक्विड जैसा बन के तैयार होगा। आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरह से। फिर से हमें इसे दो तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाना है, तो ये बिल्कुल ड्राई होने स्टार्ट हो जाएगा।
साथ में मैंने ऐड किया है थोड़ा सा इलायची का पाउडर, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा इस barfi में। तो आप देखिए इस तरह से ये ड्राई होना स्टार्ट हो गया है, लेकिन अभी ये पका नहीं है। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक बिल्कुल ड्राई कम्प्लीटली ना हो जाए। साथ में मैंने यहाँ पे फ्रेंड्स घी भी ऐड किया है, जिससे barfi में एक अच्छा सा साइन और इसका फ्लेवर और भी अच्छा हो जाएगा। तो देखिए इसे हम वापस कुक करेंगे दो तीन मिनट के लिए और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि चीनी थोड़ी चिपचिपी ना हो जाए और थोड़ा चीनी कढ़ाई पे कैरमलाइज़ होना स्टार्ट ना हो जाए। आप देखेंगे थोड़ी देर तक मीडियम फ्लेम पे जब आप इसे पकाते रहेंगे तो चीनी थोड़ा सा कैरमलाइज़ होना स्टार्ट हो गया। आप देख सकते हैं कढ़ाई पे हल्का सा ब्राउन जैसा होना स्टार्ट हो गया है, आप देख सकते हैं। तो ये बिल्कुल रेडी है। स्टेज पे गैस बंद कर दें। अब एक प्लेट में घी ऐड करके आप उसे ग्रीस कर ले जिसमें आप इसका barfi को सेट करने वाले हैं। घी ऐड करने से बहुत आसानी से barfi हमारी निकल आएगी, कोई परेशानी नीचे ये चिपकने वाली नहीं है। तो इस तरह से अब जो हमने nariyal का पेस्ट तैयार किया है इस तरह से हम इसमें ऐड करते जाएंगे और इसे एक बराबर जैसा फैलाते जाएंगे। तो मैंने एक चम्मच की सहायता से इसे देखिए एक जैसा फैला रही हूँ इस तरह से, ताकि वो इवन हो जाए, चारों तरफ से एक बराबर सा barfi निकल के आए। और इसके बाद मैं इसमें कट लगाने वाली हूँ फ्रेंड चाकू की हेल्प से। मैं अभी, आप चाहें तो इसे बाद में भी कट कर सकते हैं सेट करने के बाद, लेकिन मैं इसमें पहले से ही कट लगा दे रही हूँ। इस तरह से कट लगा लें और अभी स्टेज पे बिल्कुल ना निकालें, नहीं तो barfi टूट सकती है फ्रेंड्स। इसे अभी थोड़ा सेट होने के लिए दो तीन घंटे के लिए रखना पड़ेगा हमें। तो मैं इसे दो तीन घंटे के लिए फ्रीज़ में रखूँगी फ्रेंड्स, फ्रीज़र में नहीं रखना है। तो डेकोरेट करने के लिए मैं ऊपर से थोड़े से आ, पिस्ता और काजू ऐड करूँगी। तो देखिए इस तरह से मैं, और साथ में ऐड कर दूँगी Rose Petal भी फ्रेंड्स। इस तरह से बहुत ही अच्छा लुक आएगा और इसमें कोई कलर ऐड नहीं है ये भोग, क्योंकि अगर किसी चीज़ को भोग लगाते हैं तो उसमें कलर अवॉइड करना चाहिए फ्रेंड। तो इस तरह मैंने इसमें कोई कलर कुछ भी ऐड नहीं किया है। देखिए कितनी अच्छी barfi बनके तैयार हुई है। और इसे अभी सेट करने के लिए हमें दो तीन घंटे के लिए रखेंगे तो barfi बिल्कुल अच्छे से सेट होके आएगी। तो आप देखिए दो तीन घंटे के बाद जब मैंने इसे डिमोल्ड किया तो बहुत आसानी से ये barfi निकल के तैयार हो रही है। देखिए इस तरह से, और बहुत ही नरम और अच्छा बन के तैयार हुआ था। बहुत सॉफ्ट थी ये barfi, आप देख सकते हैं, और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा था। तो फ्रेंड्स आप भी इस तरह से nariyal ki barfi ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको कैसी लगी मेरी ये रेसिपी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको कैसी लगती है मेरी रेसिपी। तो मैंने इसमें तुलसी का पत्ता भी ऐड किया है भोग के बाद, तो आप भी इस तरह से ज़रूर ऐड करें।